Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज का टॉपिक है Training Load यानी प्रशिक्षण भार। प्रशिक्षण भार क्या है, इसके कितने प्रकार होते हैं एंड इसके कंपोनेंट्स क्या हैं, इसके बारे में फुल डिटेल में बताया जाएगा। बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए, आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे एंड इसके बारे में आप पूर्ण रूप से जान जाएंगे। कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप कभी कंफ्यूजन में नहीं रहेंगे। एंड दोस्तों आप Sports Training के अन्य टॉपिक जैसे कि, अ, components of sport training, strength, endurance, flexibility, speed, coordination and super compensation and और टॉपिक को देखने के लिए आप चैनल के Sports Training की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। और अन्य टॉपिक जितने भी Physicaleducation के Tgt, PGT के V S, N V S, L T के एग्जाम से रिलेटेड सिलेबस वाइज टॉपिक है उन सबको आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना, बेहतरीन बना सकते हैं दोस्तों। एंड चलिए जानते हैं Training Load यानी प्रशिक्षण भार क्या है। दोस्तों जो हमारा Training Load होता है यानी ट्रेनिंग भार के कारण मानव शरीर में कार्यकी और मनोवैज्ञानिक परिवर्तन होते हैं। कार्यकी यानी मानव शरीर में शारीरिक कार्यकी और मनोवैज्ञानिक परिवर्तन होते हैं, यानी anatomical, physiological and psychological changes होते हैं हमारे बॉडी में ट्रेनिंग भार से। इसमें क्या होता है कि हम जो हम सामान्य क्रिया कर रहे हैं, सामान्य अभ्यास कर रहे हैं, उससे थोड़ा ज़्यादा लोड को हम बढ़ा देते हैं। लोड एक सामान्य कैपेसिटी, कैपेसिटी से थोड़ा ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है, जिससे नॉर्मल स्थिति में बदलाव आ जाता है। हमारी हार्ट बीट बढ़ जाता है, हमारा श्वसन दर बढ़ जाता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिससे हमारे कार्य करने की दर बढ़ता है एंड जिससे हमारे खिलाड़ी की प्रदर्शन क्षमता बढ़ता है, परफॉर्मेंस बढ़ता है। यदि आप अपने से सोचिए कि यदि आप इस नॉर्मल स्थिति में कार्य करते रहेंगे, करते रहेंगे और आपकी प्रतियोगिता में आपके अब प्रतियोगिता की मांग है कि हम इतनी कैपेसिटी पर वो अपने परफॉर्मेंस को हाई कर सकता है, तो आप प्रतियोगिता को देखते हुए आप अपने लोड को बढ़ाते हैं, ट्रेनिंग के लोड को, कि हम उस शिखर तक कैसे पहुंचे। तो दोस्तों बिना ट्रेनिंग भार के खिलाड़ी का प्रदर्शन क्षमता में वृद्धि और प्रदर्शन का स्थायीकरण संभव नहीं हो सकता, क्योंकि परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए Training Load देना बहुत आवश्यक है। क्योंकि दोस्तों जिस नॉर्मल स्थिति से आप काम कर रहे हैं, आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की ही तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए 150 क्वेश्चंस है आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, आप जब तक 120 130 क्वेश्चंस नहीं करेंगे तब तक आपका सिलेक्शन नहीं होगा। यदि आप दो घंटे रोज पढ़ रहे हैं उसमें आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। आपको देखना है कि हमको 130 क्वेश्चन या 140 क्वेश्चन कैसे लाना है, उसके लिए आपको आठ घंटे दस घंटे पढ़ने की जरूरत होगी, यानी आप अपने पढ़ने के घंटों को बढ़ा रहे हैं। उसी तरह आपको ट्रेनिंग में यानी कि खेल क्रियाओं के प्रशिक्षण में होता है। यदि आपकी प्रतियोगिता की मांग है कि आपको इतना एफर्ट लगाना पड़ेगा, इतना परफॉर्मेंस दिखाना पड़ेगा और आप वर्कआउट उसके हिसाब से बहुत कम कर रहे हैं, अभ्यास बहुत कम कर रहे हैं, तो आपको परफॉर्मेंस तो बढ़ेगा नहीं। इसलिए ट्रेनिंग के भार को थोड़ा बढ़ाया जाता है, पहले से नॉर्मल स्थिति से थोड़ा सा बढ़ा दिया जाता है, जिससे हमारे बॉडी में चेंजेज आते हैं, हमारी कैपेसिटी बढ़ती है और परफॉर्मेंस इन्हेंस होता है और खिलाड़ी की और खिलाड़ी की प्रदर्शन क्षमता बढ़ता है। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ये बन सकता है इस प्रकार से कि Training Load यानी प्रशिक्षण भार से होता है खिलाड़ी की प्रदर्शन क्षमता में कमी, खिलाड़ी की प्रदर्शन क्षमता बढ़ती है, तो क्या होगा आंसर कि इसे हमारी परफॉर्मेंस खिलाड़ी की बढ़ती है Training Load देने से, जबकि ओवरलोड में घटती है। ठीक है, ओवरलोड आप देंगे तो उससे घटेगी और Training Load को थोड़ा बढ़ाएंगे वो आपका परफॉर्मेंस बढ़ेगा। तो दोस्तों Training Load जो है दो प्रकार का है, एक्सटर्नल लोड यानी बाह्य लोड, इंटरनल लोड यानी आंतरिक भार। तो एक्सटर्नल लोड यानी बाह्य भार, यानी इसमें ये होता है कि किसी खिलाड़ी द्वारा किए गए कुल कार्य की मात्रा को ही हम बाह्य भार कहते हैं। यानी कि खिलाड़ी द्वारा कुल कितना कार्य किया गया, यानी कि खिलाड़ी जैसे 20 किलोमीटर दौड़ा या 80 केजी भार उठाया तो खिलाड़ी कुल कितना कार्य किया, 20 किलोमीटर दौड़ा और 80 केजी भार उठाया, यह आपका हो गया बाह्य भार, एक्सटर्नल लोड। दूसरा है इंटरनल लोड यानी आंतरिक भार। इसमें जो हम एक्सटर्नल हमारा जो लोड होता है, बाह्य भार होता है, उसका परिणाम हमारे आंतरिक अंगों या हमारे शरीर में क्या पड़ता है, वही आपका इंटरनल लोड आंतरिक भार होता है। यानी मानव शरीर की कार्य की यानी क्रियात्मक और मनोवैज्ञानिक यानी फिजियोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल परिवर्तन की मात्रा को ही आंतरिक भार कहते हैं। यानी हमारे आंतरिक जो हमारा आंतरिक भार होता है वह भार का ही परिणाम होता है।
जिसके कारण खिलाड़ी के आंतरिक अंगों पर प्रभाव पड़ता है। जैसे कि हम 20 केजी किलोमीटर दौड़ रहे हैं या 80 केजी भार उठाए हैं तो हमारे खिलाड़ी की हृदय गति, श्वास दर, लैक्टिक अम्ल, इन सब की मात्रा सभी बढ़ जाती है। यही हमारा आंतरिक अंगों पर प्रभाव पड़ता है। जैसे व्यायाम के समय हमारी जैसे श्वसन दर जैसे चौदह और अठारह के बीच में हमारा बारह से सोलह या चौदह से अठारह के बीच में, सोलह से अठारह के बीच में हमारा नॉर्मल श्वसन दर होता है। बट जब व्यायाम करेंगे आप तो 40 बीट प्रति मिनट हो जाती है, जबकि हमारा जो हृदय गति सामान्य में बहत्तर प्रति मिनट होता है धड़कन, बट जब हम व्यायाम करते हैं तो 180 प्रति मिनट तक वो पहुँच जाती है। दोस्तों, डिग्री ऑफ लोड को इंटरनल लोड के नाम से भी जाना जाता है, इसको आप विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। कभी-कभी पूछ सकता है कि डिग्री ऑफ लोड को किस अन्य नाम से किस में जाना जाता है, इंटरनल लोड के नाम से। ये तो था दोस्तों ट्रेनिंग भार या Training Load के प्रकार, इंटरनल एक्सटर्नल। अब बात करते हैं ट्रेनिंग भार यानी Training Load के प्रशिक्षण भार के घटक यानी कंपोनेंट्स ऑफ Training Load. तो कम Training Load के दो कंपोनेंट्स यानी दो घटक होते हैं, इंटेंसिटी और वॉल्यूम। इंटेंसिटी और वॉल्यूम दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है ये, इंटेंसिटी और वॉल्यूम। अभी आप पूरी अच्छे समझ तरीके से समझ जाएँगे। तो ट्रेनिंग भार यानी Training Load के दो घटक होते हैं, दो कंपोनेंट्स होते हैं, इंटेंसिटी और वॉल्यूम, यानी लोड इंटेंसिटी और लोड वॉल्यूम, ऐसे भी कह सकते हैं आप। इंटेंसिटी यानी तीव्रता, वॉल्यूम यानी आयतन। इंटेंसिटी यानी तीव्रता यानी किसी कार्य को कितना स्पीड से या कितना रफ्तार से किया गया। वॉल्यूम यानी आयतन, यानी कि किसी कार्य को कितना समय में किया जा रहा है, कितना समय लगा उसको करने में, एक घंटे, दो घंटे, पंद्रह मिनट, एक सेकेंड, दो सेकेंड, पैंतालीस सेकेंड, कितना समय में उस कार्य को किया गया, यह हमारा वॉल्यूम होता है। और उस कार्य को उतने समय में कितने स्पीड से, कितने रफ्तार से किया गया, यह हमारा इंटेंसिटी होता है। यानी कि हमारा जो वॉल्यूम जितना कम होगा, यानी कार्य का समय जितना कम होगा, उतना ही हमारी इंटेंसिटी यानी तीव्रता ज्यादा होगी। और कार्य का वॉल्यूम यानी आयतन जितना ज्यादा होगा, यानी कार्य का समय जितना ज्यादा होगा, कार्य जितने सम, ज्यादा समय में किया जाएगा, उसका इंटेंसिटी यानी तीव्रता उतने ही कम होगी। यानी दोनों में विपरीत संबंध है, इंटेंसिटी और वॉल्यूम में एक दूसरे के विपरीत हैं।
यानी विपरीत कहने का मतलब कि वॉल्यूम ज़्यादा होगी, इंटेंसिटी कम होगी, वॉल्यूम कम होगी तो इंटेंसिटी ज़्यादा होगी। यदि मान लीजिए आप 100 मीटर दौड़ दौड़ रहे हैं, 100 मीटर कम सेकेंड यानी कि कम से कम 10-12 सेकेंड में या 15 सेकेंड तक में आप दौड़ लेते हैं, तो इसमें इंटेंसिटी क्या होगी? हमारे 90 से 100 परसेंट हमारी इंटेंसिटी होगी। यानी कि कम समय का कार्य है 100 मीटर दौड़, इसमें इंटेंसिटी यानी हमारी तीव्रता, हमारी स्पीड ज़्यादा ही होगी और वॉल्यूम ज़्यादा होगा यानी कार्य करने का समय ज़्यादा होगा। यानी कि आप 5000 मीटर दौड़ रहे हैं, 10000 मीटर दौड़ रहे हैं, हमारी इंटेंसिटी कैसी होगी? कम होगी। अगर 100 मीटर वाले स्पीड से हम दौड़ेंगे तब तो हम दौड़ ही नहीं पाएंगे, आधा भी नहीं दौड़ेंगे तब तक हम गिर जाएंगे। इसलिए ज़्यादा समय की क्रियाओं में इंटेंसिटी कम होती है, कम समय की क्रियाओं में इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। अब हम बात करेंगे ये लोड इंटेंसिटी और लोड वॉल्यूम दोनों के कितने घटक, कितने भागों में बांटा गया है। तो लोड इंटेंसिटी यानी भार तीव्रता को दो भागों में बांटा गया है, गति तीव्रता यानी मोमेंट ऑफ इंटेंसिटी यानी कार्य को कितना तीव्रता से किया जा रहा है, दूसरा भार घनत्व यानी लोड डेंसिटी यानी कितना गैप दिया जा रहा है कार्य के बीच में, एंड लोड वॉल्यूम भी दो भागों में बांटा गया है, गति काल यानी ड्यूरेशन ऑफ मूवमेंट यानी कि कार्य को कितने समय में किया गया, गति आवृत्ति यानी कार्य को कितनी फ्रीक्वेंसी ऑफ मूवमेंट यानी कि कार्य को कितनी बार दोहराया गया। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे लोड इंटेंसिटी यानी भार तीव्रता। लोड इंटेंसिटी जैसा कि मैंने बताया कि हमारी इंटेंसिटी जो है वॉल्यूम के विपरीत यानी कि व्युत्क्रमानुपाती होता है, वॉल्यूम ज़्यादा होगी यानी कार्य का सम, करने का समय ज़्यादा होगा तो इंटेंसिटी आपकी कम होगी, और कार्य करने का समय यानी वॉल्यूम कम होगा तो इंटेंसिटी हमारी हाई होगी। यानी किसी खिलाड़ी द्वारा किए गए कार्य की मात्रा का संबंध कितने मीटर प्रति सेकेंड या कितने किलोमीटर पर आवर्स, कितने समय से कितने, इतने समय में कितने प्रतिशत क्षमता लगाई जाती है, ये देखा जाता है। यानी कार्य को कितनी स्पीड से किया गया ये आपका इंटेंसिटी में दिया देखा जाता है। जैसे आप एक किलोमीटर गाड़ी चलाएं, आप देखते हैं कि एक किलोमीटर गाड़ी चलाए कितने घंटे में और कितने स्पीड से चला, तो कितने घंटे में घंटे तक चला ये आपका वॉल्यूम हो गया, कितनी स्पीड से चला आपका ये इंटेंसिटी हो गया। ये मीटर मीटर प्रति सेकेंड इस प्रकार से किलो पर आवर्स, इस प्रकार से मेजरमेंट किया जाता है। तो इंटेंसिटी को तो आप समझ गए, ये आपका लोड इंटेंसिटी भी दो भागों में बांटा गया है, गति तीव्रता मोमेंट ऑफ इंटेंसिटी, दूसरा भार घनत्व यानी लोड डेंसिटी। तो गति तीव्रता मोमेंट ऑफ इंटेंसिटी क्या है कि आप किसी कार्य को कितने बल से और कितनी स्पीड से कर रहे हो, वही आपकी गति तीव्रता होती है। यानी 100 मीटर आप दौड़ रहे हैं तो उसको कितनी स्पीड से दौड़ रहे हैं, यदि 5000 मीटर दौड़ रहे हैं तो कितनी स्पीड से या कितने बल से दौड़ रहे हैं, ये आपकी गति तीव्रता हुआ। एंड दूसरा भार घनत्व है यानी लोड डेंसिटी। दोस्तों लोड डेंसिटी वह होता है कि time gap between two repetition, यानी कि दो पुनरावृत्तियों के बीच जो समय अंतराल होता है उसे ही हम लोड डेंसिटी यानी भार घनत्व के रूप में जानते हैं। जैसे कि आप 100 मीटर दौड़े, फिर कुछ समय गैप किए, फिर 100 मीटर दौड़े, तो जो गैप किए, समय अंतराल किए, वही आपका लोड डेंसिटी हुआ। दोस्तों जैसे आपके समय और इंटेंसिटी में विपरीत संबंध, व्युत्क्रमानुपाती संबंध है, उसी प्रकार हमारे लोड और इंटेंसिटी में भी विपरीत संबंध है। यदि हम आप यदि 5 किलो भार लेके चलेंगे तो आपकी चलने की स्पीड ज़्यादा होगी, यदि वहीं पर आप 20 किलो वजन लेके चलेंगे तो आपकी चलने की स्पीड कम हो जाएगी, यानी तीव्रता कम हो जाएगी। तो भार और तीव्रता में भी, इंटेंसिटी में भी, लोड एंड इंटेंसिटी में भी व्युत्क्रमानुपाती संबंध है, यानी कि भार ज़्यादा होगा तो आपकी तीव्रता कम होगी, और भार कम होगा तो तीव्रता ज़्यादा होगी। इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। एंड दूसरा हम बात करेंगे वॉल्यूम की। ये तो, ये तो था आपका तीव्रता यानी इंटेंसिटी। लोड इंटेंसिटी के बारे में हमने जाना दो प्रकार, दो भागों में, गति तीव्रता मोमेंट ऑफ इंटेंसिटी और भार घनत्व यानी लोड डेंसिटी। अब बात करेंगे लोड वॉल्यूम यानी भार आयतन क्या है, यानी कार्य को कितने समय में किया जाता है, यानी एक प्रशिक्षण काल में किए गए कुल कार्य की मात्रा, यानी एक प्रशिक्षण काल में किए गए कुल कार्य की मात्रा, उसको कितने घंटे में वर्कआउट, कितने घंटे वर्कआउट किया गया, यानी जैसे मॉर्निंग टाइम हो गया, इवनिंग टाइम हो गया, यानी मॉर्निंग टाइम में 2 घंटे किए, इवनिंग टाइम में 2 घंटे किए, यानी किसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि कार्य को कितने समय में किया गया, कुल कार्य कितना किया गया, यही आपका भार आयतन होता है। यानी 4 घंटे काम किया गया, या मिनट में या सेकेंड में या घंटों में इसको काउंट कर सकते हैं।
तो यही मैंने बताया इसमें कि वॉल्यूम यदि हाई है, यानी अगर कार्य का समय ज़्यादा है तो इंटेंसिटी लो होगा, और कार्य का समय कम है तो इंटेंसिटी ज़्यादा होगी। एग्जाम्पल के लिए 100 मीटर दौड़ है तो हमारी इंटेंसिटी जो है इसमें हाई होगा। यदि हम मैराथन दौड़ दौड़ रहे हैं बयालीस दशमलव एक दो पाँच मीटर तो हमारी इंटेंसिटी यानी तीव्रता कम होगी। इसको विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा दोस्तों, क्योंकि समझने से ही आप क्वेश्चन का सही उत्तर दे सकते हैं, रटने से नहीं। तो लोड वॉल्यूम भी दो भागों में बांटा गया है, गतिकाल यानी ड्यूरेशन ऑफ मूवमेंट, गति आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ मूवमेंट। गतिकाल यानी ड्यूरेशन ऑफ मूवमेंट क्या होता है? ड्यूरेशन यानी समय, यानी कार्य को कितने समय में किया गया, ठीक है, यानी किसी खिलाड़ी द्वारा किसी कार्य या अभ्यास या गति को पूर्ण करने में कितना समय लिया गया, कितने समय में वो पूर्ण किया, यही आपका ड्यूरेशन ऑफ मूवमेंट यानी गतिकाल होता है। और गति आवृत्ति फ्रीक्वेंसी ऑफ मूवमेंट यानी एक अभ्यास या क्रिया को कितनी बार दोहराया गया। फ्रीक्वेंसी मतलब बारंबारता होता है, यानी बार बार कितनी बार दोहराया गया उसको। गति आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ मूवमेंट यानी एक अभ्यास को या क्रिया को कितनी बार दोहराया गया, यही आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ मूवमेंट होता है। तो दोस्तों ये था आपका Training Load यानी प्रशिक्षण भार। इसमें हमने प्रशिक्षण भार क्या है, कितनी प्रकार का होता है, इसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं, तीव्रता और वॉल्यूम क्या होता है, इन सब के संबंध को हमने जाना। I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब आपको कोई भी डाउट नहीं होगा प्रशिक्षण भार में, इंटेंसिटी में, वॉल्यूम में। तो दोस्तों एक वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुपों एंड अपने दोस्तों के सर्कल में, जितने भी Physicaleducation के सर्कल्स हैं उसमें सेंड कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये नॉलेज पहुंच सके। एंड दोस्तों जितने भी अभी टॉपिक्स बचे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी टॉपिक आपको आते रहेंगे। बस आप वीडियो पर लगातार बने रहिए और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाते रहिए। आगे आगामी बहुत सारे एग्जाम्स L T grade, U P T G T भी आ रहा है, इसलिए दोस्तों फॉर्म निकलने के बाद कोई भी तैयारी अच्छी नहीं हो पाती है, आप पहले से ही प्रिपेयर्ड हो जाइए एंड सभी टॉपिक स्टेप बाय स्टेप आपको मिलते रहेंगे और अपने सेल्फ स्टडी पे भी विशेष ध्यान दीजिए। एंड दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।